नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं news today YouTube channel पे। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं जो भी ऐसे स्टूडेंट फेल हो जाएंगे अगर किसी भी पार्ट में स्नातक में, तो उनके लिए जो है एक स्पेशल पेपर जो है कंडक्ट कराया जाएगा। ऐसी जो है खबर पहले भी आई थी और आज की इस रिपोर्ट में हम जानने वाले हैं कि क्या इसे किस सत्र से लागू किया जा रहा है। तो आप जैसा कि यहाँ पे दैनिक जागरण की आज की ये रिपोर्ट देख रहे हैं, दो अप्रैल की ये रिपोर्ट है, दो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस की। तो इसे जो है अप्रैल एक से लागू कर दिया गया है। तो जैसा कि बताया जा रहा है यहाँ पर रिपोर्ट में कि द्वितीय वर्ष की जो है कंपार्टमेंटल के बाद ही जो है विद्यार्थी दे सकेंगे फाइनल परीक्षा, यानी कि फाइनल ईयर की आप एग्जामिनेशन तभी दे पाओगे जब आपका जो है पार्ट टू क्लियर रहेगा तब। पहले ऐसा होता था कि जब आपका पार्ट टू क्लियर नहीं रहता था तो आप अंडरटेकिंग फॉर्म भर के जो है परीक्षा दे सकते थे। अब इसके कारण क्या हो जाता था कि जब भी फाइनल ईयर का एग्जामिनेशन खत्म होता था, उसका जब result आता था तो आपके जो है पार्ट टू की result के कारण जो आपका result पेंडिंग में चला जाता था। तो ऐसे result का मायने नहीं रह जाता था, क्योंकि आपको फिर से जब तक कि आप पार्ट टू क्लियर नहीं करते तब तक आपके पार्ट थ्री के result का कोई वैल्यू नहीं रह जाता। उसके जब आप क्लियर कर देते उसके बाद फिर से आपका जो एक नया से result बन के आता जिसमें कि पार्ट थ्री वाले result में पार्ट टू का मार्क्स चढ़ा होता, तब जा कर के आप जो है पास होते और तब आपके जो है डिग्री का वैल्यू होता। तो इतनी लंबे पेज के बाद जो है आपका result क्लियर होता था। तो अब ये सारे सिस्टम्स जो है कहीं ना कहीं हटने जा रहे हैं, मतलब आपके जो है नए सिस्टम लागू होंगे। जब भी आप कभी किसी पेपर में बैक आपका लग जाता है तो आप क्या करेंगे कि कंपार्टमेंटल पेपर का एग्जामिनेशन दे करके अपना जो है बैक को ठीक कर सकते हैं। मतलब आपका एक साल का पूरा सत्र जो है बर्बाद नहीं होने वाला है, इससे आपका टाइम भी बचने वाला है। तो यहाँ पे एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगी, दलाली घूसखोरी जो है फिर से बढ़ने वाली है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ऐसा होता है कि जब भी आपका मेन एग्जामिनेशन का result ही टाइम पर नहीं आ पाता है, मतलब जिस भी सत्र में आप हो उसका अगर result टाइम पर नहीं आ पाता, अगर पार्ट टू की अगर हम बात करें दो हज़ार अठारह से इक्कीस सेशन वालों की, तो उनकी result की अभी तक के कोई भी अता पता नहीं है। जैसे कि कह दिया गया कि अप्रैल के एंड तक में जो उनका result दे दिया जाएगा। और अगर इसी बीच में अगर कंपार्टमेंटल की परीक्षा होती है तो उसका result भी कब तक क्या आएगा ये किसी को नहीं मालूम होगा। तो यहाँ पे ऐसे जो है कारनामे यूनिवर्सिटी में चलते रहते हैं। खैर इसे हम साइड में करते हैं और आज की हम खबर पे वापस आते हैं। बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय के विभिन्न कॉलेज में अध्ययनरत छात्र एवं छात्राएं अब बिना द्वितीय वर्ष की जो है परीक्षा उत्तीर्ण हुए तृतीय वर्ष की यानी कि फाइनल परीक्षा जो है नहीं दे पाएंगे। विश्वविद्यालय ने इसी सत्र से नई व्यवस्था को जो है लागू कर दिया है। अब द्वितीय वर्ष की जो है परिणाम आने के बाद जो है कंपार्टमेंटल परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। जिन छात्रों का द्वितीय वर्ष में किसी पेपर में बैक लग जाता है वे कंपार्टमेंटल की जो है परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। तो साथ ही साथ इसमें जो है उत्तीर्ण होने के बाद ही जो है फाइनल ईयर की परीक्षा दे पाएंगे। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर मनोज कुमार ने बताया कि इसे पूर्व सत्र तक छात्रों के पेपर बैक लगने के बाद जो है शपथ पत्र के साथ जो है तृतीय वर्ष की जो है परीक्षा में शामिल होने का जो है मौका दिया जाता था। बताया कि इन कारण से जब पार्ट थर्ड का परिणाम जारी होता था तो जिनका द्वितीय वर्ष उत्तीर्ण नहीं होता था उनका परिणाम पेंडिंग में हो चला जाता था। तो नई व्यवस्था के लागू होने के बाद जो है पेंडिंग result की समस्या जो है काफ़ी हद तक जो है समाप्त हो जाएगी। और उन्होंने बताया कि तीन दशक पूर्व जो है ऐसी प्रणाली जो है अपनाई गई थी जिसमें कि बच्चे कंपार्टमेंटल पेपर देकर के अपने बैक को ठीक करके जो है अपने वापस से सत्र में आ सकते थे और उनका जो है सेशन बैक नहीं होता और उनको जो है पिछले सेशन वालों के साथ बैठ करके परीक्षा नहीं देना पड़ता।
तो परीक्षा का दबाव जब बढ़ने लगा धीरे धीरे तो इस प्रणाली को ख़त्म कर दिया गया, जैसा कि बताया जा रहा है। अब फिर से इसे जो है लागू कर दिया जाएगा। बता दें कि कंपार्टमेंटल परीक्षा के आयोजन को सिंडिकेट, परीक्षा बोर्ड और सीनेट के जो है मंजूरी मिल चुकी है। यदि इस महीने जो है रिजल्ट पार्ट टू की अगर जारी हो जाती है, यानी कि परिणाम इस महीने जारी हो जाती है, घोषित हो जाती है, तो इसे जो है लागू कर दिया जाएगा और ठीक अगले महीने मतलब अप्रैल के बाद मई में जो है कंपार्टमेंटल की परीक्षाएँ जो है ली जाएंगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि जितने भी सत्र के स्टूडेंट हैं वो अगर कंपार्टमेंटल के फेर में अगर फंस जाते हैं, मतलब उनका किसी पेपर में बैक लग जाता है, तो वो कंपार्टमेंटल का परीक्षा दे करके अपने सेशन में बैक आ सकते हैं। लेकिन इसे पार्ट टू वालों के साथ लागू किया जा रहा है, पार्ट थ्री वालों के साथ लागू नहीं किया जा रहा। जैसा बताया गया रिपोर्ट कि इस बार जो पार्ट टू की रिजल्ट आती है उसके बाद से अगर उसमें से किसी भी बच्चों को अगर कंपार्ट लगता है तो वो कंपार्टमेंटल पेपर दे करके अपना जो है सेशन में वापस आ सकते हैं, तभी वो फाइनल ईयर का परीक्षा दे पाएंगे। अब जो भी ऐसे स्टूडेंट जो पार्ट थ्री पास कर चुके हैं या जो भी ऐसे दो हज़ार सत्रह से बीस सेशन वाले छात्र एवं छात्राएँ हैं जिनका कंपार्टमेंटल लग गया था या किसी पेपर में उनका जो है रह गया था, तो वो लोग कंपार्टमेंटल दे करके वापस नहीं आ सकते। उनके लिए ये प्रावधान फिलहाल नहीं है। ये जो है दो हज़ार अट्ठारह से इक्कीस सत्र वालों के साथ लागू किया जा रहा है, मतलब कि जो भी दो हज़ार उन्नीस से बाईस सेशन वाले भी स्टूडेंट होंगे उनके साथ भी यही चीज़ लागू किया जाएगा। अगर उनकी पार्ट वन में किसी भी पेपर में कंपार्टमेंटल लगती है या बैक लगती है तो वो लोग भी कंपार्टमेंटल पेपर दे करके अपने सेशन में बैक हो सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारी प्रावधान जो है लागू कर दी गई है और ये काफ़ी अच्छी प्रावधान है। लेकिन इसी बीच में बिचौलिए भी जो है पैसा बनाने के चक्कर में अब लग जाएंगे कि मान लो कि अगर आपका कंपार्टमेंटल का पेपर होता है, आपको फिर भी कहीं ना कहीं डर रहता है कि आप पास नहीं कर पाओगे, तो फिर आप बिचौलिए के चक्कर में पड़ जाओगे। तो ऐसे कारणों से जो है बिचौलिए आपसे पैसे ऐंठ लेते हैं। तो अगर आपको आज का रिपोर्ट पसंद आया तो लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करेंगे। फिर मिलते हैं हम आप सभी से अगली रिपोर्ट में, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।